आई इस प्रव्म को सॉल्ड करते हैं question क्या कहता है the least number which went divided by 4,5,6 leaves remainder 1,2,3 respectively is क्या कह रहा है कि एक सबसे छोटी value जब हम उसको divide करते हैं 4 से, 5 से और 6 से तो वो remainder क्या देता है 4 वाला remainder देता है 1 5 वाला remainder देता है 2 और 6 वाला remainder देता है 3 जब किसी value सबसे least value x को divide करते हैं 4 से, 5 से और 6 से तो हमसे पूछ रहा है कि वो least value x की value बताएए क्या है तो इस तरीके के जो question होते हैं उसमें हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि जो divisor है और जो remainder है उसके बीच का जो difference है वो सारे हों में कैस तरीके से है जैसे फॉर्स पॉर से जब हम divisor use कर रहे हैं तो remainder हमारा कितना आ रहा है 1 आ रहा है, it means यहां 3 value आ रही है 5 जब हमारा divisor है, तो remainder कितना आ रहा है 2 आ रहा है, it means minus करने पर 3 value आ रही है उसी तरीके से जब हमारा 6 divisor है तो remainder हमारा कितना आ रहा है 3 आ रहा है, it means हमारी जो value आ रहा है, माइनस करने के बाद 3 आ रही है, यह तीनो जब same values आती है, मतलब तीनो 4 minus 1 equal to 5 minus 2 equal to 6 minus 3 जब same हो जाएगा तो हम क्या करेंगे कि जो divisor है 4, 5 और 6 इसका LCM निकालेंगे और LCM में से 3 को minus कर देंगे, तो वही हमारा least number होगा जो 4 से 5 से 6 से divide होने पर 1, 2, 3 remainder देगा respectively, तो आई हम सबसे पहले क्या करते है, 4, 5, 6 का क्या निकाल लेते है, LCM निकाल लेते है तो यह सबसे पहले 2 से इसका factor से हम divide करेंगे, यहां 2 आए गा यहां 5 आए गा, यहां 3 अब यह तीनों values जो है, क्या है हमारी prime numbers है तो यह further divide नहीं होंगे, तो LCM क्या आने वाला है 2 into 2 into 5 into 3, it means 2, 2 जा 4, 4, 5 जा 20 into 3 60 60 हमारा LCM आया, और हमने क्या अभी देखा था कि जो LCM आया का, उसमें से 3 minus कर देंगे, it means 60 minus 3 57 जो है हमारी desired value है, जो है least number, जो divide करने पर 4 से 5 से 6 से remainder देती है 1, 2 और 3 respectively